हिमाचल प्रदेश में शानदार जीत Congress ने दर्ज की है। हालांकि सब क्लोज फाइट बता रहे थे, लेकिन आप लोगों ने अच्छे खासे नंबर्स ले लिए, सरकार आप वहां बनाएंगे। अब किस तरह की सुगबुगाहट है? मुख्यमंत्री की बात हो रही है, मुख्यमंत्री किसे बनाया जाएगा इस पर हाईकमान को फैसला लेना है, लेकिन फिर भी कुछ हम जानना चाहेंगे कि वहां क्या स्थानीय स्तर पर सुगबुगाहट है इसे लेकर, आगे के रोड मैप को लेकर।
देखिए, पहले तो बहुत बहुत मुबारक है ना सभी। गुजरात में बीजेपी की गवर्नमेंट बन गई, पंजाब हिमाचल में Congress ने गवर्नमेंट बनाई है और अच्छी खासी विक्ट्री हमने, और हम मुख्यमंत्री बनाएंगे तो ये विधायक दल की मीटिंग।
ठीक है, आपके पास लौटती हूँ, लेकिन सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल से हमारे साथ Congress नेता जुड़ गए हैं। सुखविंदर जी, बहुत बहुत स्वागत है और सबसे पहले आपको बहुत बधाई इस शानदार जीत के लिए। आप मुझे सुन पा रहे हैं सुखविंदर जी? आप कनेक्टेड हैं? अच्छा, उनके पास फिर जाएंगे। अमृत, आप अपनी बात पूरी कीजिए।
जी देखिए, हिमाचल में अब पार्टी हाईकमांड और पार्टी के मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, सभी बैठेंगे, मिल बैठ के सीएम का फेस डिसाइड होगा जो यूनानिमसली जो सबको एक्सेप्टेड होगा, जैसे Congress में हमेशा ही रहा है थ्रू डेमोक्रेटिक प्रोसेस, जिसकी एक्सेप्टेंस सबसे ज्यादा आएगी।
हम्म
अभी तक दो तीन कुछ चेहरे हैं अभी, पर चीजें इस तरीके से प्रॉपरली क्लियर नहीं है कि that who will be the face of the Congress.
हम्म
तो बट धीरे धीरे चीजें क्लियर हो जाएंगी और डेफिनेटली we are forming. और इसका क्रेडिट जो मैं कहूंगी हिमाचल के लोगों को तो जाता ही है, और प्रियंका गांधी मैम जिन्होंने इतनी सारी रैलीज की, राजीव शुक्ला जी, भूपेश बघेल जी, सचिन पायलट जी और प्रताप बाजवा जी और यूथ की हमारी टीम जिन्होंने team work as a united one face हमने लड़ाई की, जो भी हमारे फैक्टर्स थे अगेंस्ट थे, बट कीपिंग that aside और एज अ वन यूनिट, जिसका नतीजा Congress को यहाँ हिमाचल में मिला है और हम पूर्ण बहुमत से गवर्नमेंट फॉर्म करने जा रहे हैं हिमाचल में और उम्मीद करेंगे कि यही परफॉर्मेंस हमारी कंटिन्यू रहेगी आगे और जो और बहुत सारी स्टेट्स होंगी।
हम्म
पर मैं आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता से बड़ी हैरान थी क्योंकि ये बड़े दावे करते थे बीजेपी वर्सेस आप ही है, Congress तो कहीं नजर नहीं आती।
हम्म
आज देखिए एकदम से पलटी कैसे मारते हैं कि हम तो नेशनल दल बन गए हैं, नेशनल पार्टी बन गए, इसलिए हमें खुशी है। कल को कुछ और भी नहीं मिलेगा फिर एकदम से बदल जाएंगे।
हम्म
और इन्होंने गुजरात में ये चीज प्रूफ हो गई है कि बीजेपी एंटी इनकम्बेंसी के लिए या वोट कटिंग के लिए आम आदमी पार्टी जो प्रूफ हो गया है कि बी टीम है बीजेपी की, जिसका आने से फायदा है बीजेपी को होता है, क्योंकि हमारा वोट परसेंटेज जो रिड्यूस हुआ।
हम्म अच्छा ठीक है, इस बीच मैं दर्शकों को एक ब्रेकिंग न्यूज देना चाहती हूं जो हमारे यहाँ नीचे फ्लैश भी हो रही है, दर्शकों को और हमारे पैनलिस्ट को भी।